तेज हर्याना के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और हाँ बैल आइकन दबाना ना भूले ताकि हर अपडेट मिले आपको सबसे पहले नमस्कार तेज हर्याना से गुर्विंदर पन्नों बड़ी खबर के साथ शुरुवात करेंगे जो की गाम चोटाला से आ रही है जहां पर भारत बंद का असर आज कोने कोने में देखने को मिल रहा है तो वहीं पर डिप्टीजियम दुशन चोटाला के गाम चोटाला में भी किसानों के और से तमाम संगठनों की पहल पर आज नैशनल हाईवे चोबन को पूरन तरिके से जाम किया गया विशेश बात ये है कि डिप्टीजियम का खुद का पैतर गाम चोटाला है जहां पर इस बार बड़े तोर पर इसका व्यापक असर देखने को मिल रहा है ना सिर्फ किसान सड़क पर बैठे हैं बलकि गाम चोटाला का जो बजार है वहां पर भी पूरन तरीके से सनाटा पसरा हुआ है और बड़े बात है आईनल्डी के भी किसान सेल की ओर से आज किसानों का समर्थल किया गया है जिसमें खुद आईनल्डी के दिगस जो नेता है रवी सिंग चोटाला धरने पर बैठे वो कई घंटों तक किसानों के बीच में रहे और लगातार चाहे सीटू की बात करें आप चाहे कच्चा सफाई करमचारियों की बात करें तमाम जितने भी संगठन है उन्होंने आज किसानों का साथ दिया है और लगातार चोटाला के नेशनल हाईवेज चोवन पर सुबह से किसान बैठे थे और हलांकि वहनों की लंबी कतारे लगी मगर किसी भी वहनों को जाने की प्रमेशन नहीं दी गई और आज सिरसा जिला में कुल 31 ऐसे स्तान निधारित किये गए थे जिसमें तमाम विधान सबा में ये माना जा सकता है कि कम से कम पाँच या छेचे ऐसे पॉइंट थे जहां पर हाईवे यानि चक्का जाम रखा गया है चाहे आप डवाली की बात करें खुया मलकाना की बात करें और इसी के अलावा आप चोटाला हाईवे पर गाम अबूब शेर में भी एक बड़ा चक्का जाम का कारेकर्म रखा गया था लेकिन बड़ी बात है कि पांच विधायकों के गाम और राजनिती की नरसरी चोटाला है जहां पर हाईवे को बंद किया गया था और वहां पर पहुंचे तमाम किसान संगठ्णों का क्या कुछ कहना है आइनलडी निता वहां पर पहुंचे थे लगातार उन्होंने सरकार के खिलाप नारेबाजी की और एलान किया कि जहां जहां किसानों को जुरूरत होगी में जो ताउदेविलाल की 108 वी जहनती पर कारेकरम आइनलडी की तरब से रखा गया था उसमें खुद एनलो सुप्रीमों की तरब से अलान किया था कि आइनलडी का एक एक वरकर किसानों किस भारत बंद के अलान को समर्थन देगा जिसके तैत कुद आइनलडी के नेता शुदाबागा खातर मादी के खेमत मुदाबागा पोल रसाती हलाब बोल सुषन चुटला पर हलाब बोल मनुरला अकतार होश में आओ डिसन एकता जिनाब बोल हमारा संगर्ज जिनाब बोल डबाली के किसानों की एकता जिनाब बोर बोल रसाती हलाब बोल दूसरें चुटाला पर हलाब बोल मनौरलाल घटर पर हलाब बोल घटर मौदी की हुकुमत मुर्दाब बोल किसानों की हत्यारी भाजबा होस में आओ किसानों की दुस्मेर भाजबा मुर्दाब बोल घटर पर होसी की बात है आज हम सबी लोग चे वो कॉमरेड है बीसपी के लोग है कॉंगरिस के लोग है चे अन्य दलों के लोग है इसमें हमें दो दल पसंद नहीं है जो एक तो वीजेपी और जेजेपी का यहां नाम लेने वड़ा नहीं है इस इलाके में इलाके में क्या जहां जहां मैं बर्मन करके हूँ पूरे हरियाना में इनको लोग जड़ से उखाड फेंकेंगे सब में जजबा है गरीब मजदूर आदमी भी आज देखो जंडा उठा के आज इस हंदोलों पर सड़कोबर बिटें जीटी रोड में यह देनिया आलत जो करके किसान की एचे मजदूरी की वेपारी की किसी की भी है तो यह बीजेपी और जेजेपी की नलाइकता की वज़े से कि दुसंत का खुद का का में उसकी जर्म सतली है उसको खुद को आना चीए अगर नहीं आएगा तो यहां आके एक दिन नाक रगड़ना पड़ेगा यहीं पबलिक है जो सता में बिठाती है यहीं पबलिक है जमीन सुंगा देती है तो आने वाड़े 2024 में इनका खाता भी नहीं खुलेगा आज जो 57 लोग है इसमें इंडिपेंट लोग भी है को मुनिस्ट्री के बुखे लोग भी है कल को यह सड़कों पर अके लिए गुम्चे दिखाए देंगे यह तो आने वाड़ा समय वह बता देगी पबलिक मैं इतना ही करना जाता हूं कि जो स्योगी साथ है जो इस आंदोलन के खिलाफ सटकों पर संग्रस करें और मैं खास करके बारूख्यडा के लोगों का दन्यवाद करूंगा कामरेट वाहियों का कि इन्होंने अपने गाम में बहुत अच्छी विवस्ता चला रुकिये तो गर्मी और सर्दी और साथ हर मोसम में यह लगाता मोर्चा के आवान पर आज चुटाला गाम में नेशनल आईवे को 6 बजे सुए से लेकर शाम 4 बजे तक सभी पार्टियों ने जंडे बेनर से उपर उठकर एक मत ओकर पूरा आईवे जाम किया है और बोविशे में भी पूरा गाम हमेशन ही राजनितिक पार्टियों से उपर उठकर तिन्नों कानूनों के विरोध में जाहे वो टिकरी बार्टर हो जाहे वो संब्बू बार्टर हो जाहे वो खेड़ा बार्टर हो सबिझे चुटाला गाम की हमेशन भूमिका रही है और बोविशे में भी सभी पार्टियों से Aunque कि सीबी बेनर जंडे से सम्मन रखते हो यह उमीद रखते हैं कि गाम कीakter ता किसदा काम की शड़कों पर दिखाई दे रहा है हैं पिछले दिनों लगे हुए हम अलग अलग बलोग को मिटिंग करते वे मजदूरों की किसान और मजदूर आज एक साथ खड़े हैं हमेरी लाद राणिया डबाडी बलोग के मजदूरों के मिटिंग करते हुए अलग अलग जगय साथियों को अबूग सर खुया टॉल पलाजा डबाड़ी सोक पर अलग अलग जो नजदीक लग रहे हैं वहाँ पूरे हर्याना के हमारे मजदूरों को किसानों के साथ हम खड़ा किया है बिठाया है उनके साथ क्योंकि लड़ाई चिर सामने आएगा उसके खाने के लिए जो सब्जियां है जो अनाज है वो उनको नहीं मिलेगा क्योंकि वो उनकी तिजोरियों में कैद हो जाएगा हम सारे साथ याद पूरे देश के अंदर भारत बंद करके एक संदेश देना चाहते हैं मोजी सरकार को और आरेसिस की सरकार को हम यह मेसिज देना चाहते हैं कि आने वाले समय में आप पर भाड़ी पढ़ने वाले हैं अभी भी टाइम है अभी भी समय है आप समल जाओ यह तीन काड़े कानून रद करो अन्य था आने वाले समय मजदूर और किसान का होगा आपको किसी गाम के अंदर नहीं जाने दिया घड़ाएगा अभी भी आप देखोगे पिछले दिनों उनके हवाईद उपर गूम रही है उनके लिकवाटर उपर गूम रही है वो कहीं प्रोग्राम करने के आप चुटला में देखोगे हमारे बाय दूसे तो सरकार में हैं वह अपने गाम के अंदर नहीं आ सकते इसी त आगे भी कोई कर्याकर होगा तो हम एक जूट रहेंगे और साथ मिलक लाई रएगे और हवेश्य मिलक जितेंगे इनकलाब जिंदाबाद संयुक्त किसान मोर्चा के आवान पर तिन्नों काड़े किरिशी कानूनों के विरोध में MSP की ये गारंटी कानून की मांग को लेकर हर बार की तरह चोटाला गाउं तैसिल डवली वयास पास के गाउं के यां किसान मजदूर दुकंदार वेपरी साथी संयुक्त किसान मोर्चा के आवान को जवीन पर लागू करने का काम करते हैं आज समुचे राष्टर में एक सफल भारत बंद रहेगा तमाम दुकंदार वे वेवारी साथीों ने अपने विवेक पर किसी भी साथी को कहने की आवशक्ता नहीं पड़ी सारे साथीों ने अपने अपने परतिष्टान बंद रखे हैं हमने चोटाला गाउं वे चोटाला गाउं के आसपास के तमाम किसान और मज़दूर साथीों ने दवाली नेशनल हाईवे पर चोटाला बस टेंड पर हाईवे को जाम किया है सुबह 6 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक ये जाम रहेगा घटर और मोदी की हुकूमत जब तक तिन्नों काले करीशी कानूनों को वापस नहीं लेती MSP का गारंटी कानून बना करके नहीं देती हमारा संग्रेश जारी रहेगा जो हमारे किसान मज़दूर माताएं बहनें करीब 800 के करीब जो हमारी साधते हुई है उनको सची सरदांजली यही होगी कि परतेक किसान मज़दूर नोजवान साथी संयूट किसान मोर्चा के आवान को जवीन पर लगू करने का काम करें किसी भी साथी की साहदत वेर्थ नहीं जाएगी नहीं सिरफ इनकी सडकों पर हम मुखालपत करेंगे बलकि इनको परदेश वे देश में सत्ता से भी बार करने का काम करेंगे अन्तिम सांस तक हमारा संग्रेश जारी रहेगा इनकलाब जिंदाबाद किसान एकता जिंदाबाद यह आप द्रिश यह देख पा रहे हैं राजनेतिक गाउं चोटाला के जिस गाउं से हाल फिलाल परदेश की हुकुमत में उपमुखे मंतरी जेड विजली मंतरी वे अन्य विदाइक भी है आज जिस परकार स्यूक्त किसान मोर्चे का आवान था कि पूरे परदेश में और पूरे देश में समपूरण सफल भारत बंद रहेगा हर बार की तरह इस बार भी इस राजनेतिक गाउं चोटाला के किसानों की मजदूरों की दुकंदारों की वेपारियों ने अपनी एकता का प्रिच्चे देते हुए स्यूंत किसान मोर्चा के आवान को जमीन पर लागू करने का काम किया है आज किसी भी तमाम आप दुकंदार साथी को किसी भी वेपारी बंदू को ये कहना नहीं पड़ा कि आप किसानों के समर्थन में किसान आंदोलन के समर्थन में अपने अपने परतिस्टान बंद रखें बलकि तमाम वेपारी बंदूओं ने सवेम अपने विवेग से तमाम परतिस्टान बंद रखें हैं सयूट किसान मोर्चा डववली की तरफ से तमाम साथियों का हम बहुत बहुत अबार परकट करते हैं ये उमीद करते हैं कि निरंतर जब तक मोधी खटर की हुकूमत ये तीनों काले की रिशी कानून निरस्त नहीं करती, किसानों को MSP का गारेंटी कानून बना कर नहीं देती, तब तक तमाम साथी निश्यत रूप से ने सिर्फ सडकों पर मुखालपत करेंगे, बलकि पूर्ज पाने का सटर खुला हुआ नहीं है, बलकि तमाम दुकाने के सटर डाउन है, तमाम दुकंदार विपारी साथियों का बरपूर सायोग रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद।